वसीम रिजवी की फिल्म राम जन्म भूमी का ट्रेलर हुआ लॉंच यूपी शिया शेंट्रल वक्फ वोड के चियर्मैन है वसीम रिजवी कुछ राजनेतिक फार्टियां केबल मुसल्मानों के वोड बैंक की राजनीची करने के लिए पुरे देश का माहूल खराब कर रहे हैं 1992 आउध्या कांट पर बनी है फिल्म मफसित मुसल्मानों की है और इंशालला वहां बापनी मस्जिद कायम होकर रहेगी लानत हो यजीद और उसके बाप माविया पर जिसकी पैरोकारी ने तुम्हारे दिलों से हक बरस्ती चीन लिए अयोद्य विवाद और कार सेवकों पर गोली चलाने को लेकर है फिल्म वसीम रिजवी के अनुसार मुसलिम कट्रवाद के खिलाप उन्होंने उठाई आवाज आप भी उसी भीड का हिस्सा है जो हाथ में तलवार लेकर इंसानित का खून करने पर आमादा है और वो भी इसलाम के नाम पर मैं आरिफ खान इसी वक्त तलाग देता हूँ तलाग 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 राम मंदिर वावरी मंजिद और हलाला के मुद्दे पर बनी है फिल्म हम एक ऐसे मजभ में पैदा हुए जहां घर की बहु के साथ हलाला के नाम पर घर के ससुर हम विस्तर हुआ करते हैं खुद वसीम रिजमी ने लिखिये इस फिल्म की कहानी हिंदू सहिशनु था राम मंदिर समझवते से बन जाए तो इस से अच्छी बात क्या होगी नेता जी आपने जो काम कहा था वो हो गया